नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे ITC 01 के बारे में। हाँ जी दोस्तों, क्या है ITC 01 और कैसे फाइल करना है ITC 01, आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इसको डिटेल में समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोर्स, जहां पे दशहरा सेल ऑफर के अंदर फ्लैट 50% का डिस्काउंट चल रहा है और 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिल जाता है। और ये ऑफर वैलिड है केवल 15 तारीख तक। ज़्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर इस Website पे विजिट कर सकते हैं। Website का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं कि ITC 01 है क्या चीज़। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें ITC 01 registered person file करके इस फॉर्म के जरिए Input Tax Credit को क्लेम करता है सेक्शन 18 सबसेक्शन 1 के अंदर। जो भी Input Tax Credit उसके स्टॉक के अंदर है, जो उसने स्टॉक को होल्ड किया हुआ है, जो उसके पास स्टॉक है, उसका जो ITC है वो क्लेम कर सकता है। जो उसके फिनिश गुड या सेमी फिनिश गुड्स या कैपिटल गुड्स के अंदर ITC है, उसका ITC वो क्लेम कर सकता है ITC 01 को फाइल करके। सो दोस्तों यहाँ पे ITC 01 फाइल करके जो नए टैक्स पेयर हैं वो Input Tax Credit को ले सकते हैं। फिनिश गुड का, सेमी फिनिश गुड्स का, जो इसने स्टॉक होल्ड किया हुआ है उसका जो इनपुट है उस दिन से जिस दिन वो टैक्स पेबल के लिए लाइबल है gst प्रोविजंस के हिसाब से। और दोस्तों यहाँ पे ITC 01 ऐसे टैक्स पेयर भी फाइल कर सकते हैं जिन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन वॉलंटरी बेसिस पे लिया है। तो Input Tax Credit को लेने के लिए जो उन्होंने स्टॉक हेल्ड किया हुआ है उसका Input Tax Credit लेने के लिए सेमी फिनिश गुड्स का, फिनिश गुड्स का के लिए ITC 01 को फाइल कर सकते हैं जिस दिन से उन्होंने रजिस्ट्रेशन लिया है या जिस दिन से उनका रजिस्ट्रेशन ग्रांट हुआ है। सो दोस्तों यहाँ पे ITC 01 composition tax payer भी फाइल कर सकते हैं जो कॉम्पोजिशन से आउट होके, मतलब कॉम्पोजिशन स्कीम से बाहर निकल के रेगुलर टैक्स पेयर के अंदर आ रहे हैं, तो वो यहाँ पे ITC 01 को फाइल करके जो उन्होंने स्टॉक होल्ड किया हुआ है, जो उन्होंने gst पे किया है स्टॉक के ऊपर, जैसे finish goods, semi finish goods या कैपिटल गुड्स, उसका वो Input Tax Credit ले सकते हैं कॉम्पोजिशन से आउट होके रेगुलर में जाने के बाद ITC 01 को फाइल करके। सो दोस्तों यहाँ पे एक और पर्सन फाइल कर सकता है ITC 01, ऐसे पर्सन जिनकी पहली सप्लाई एग्जाम थी, जिनका जो आइटम था पहले एग्जाम था, गुड्स एंड सर्विसेज एग्जाम था, बाद में टैक्सेबल हो गया। तो जब उनका एग्जाम से टैक्सेबल हो गया तो जो उन्होंने स्टॉक हेल्ड किया हुआ है, जो उनके पास semi finish good, finish goods है, उसका जो gst उन्होंने पे किया, उसका जो ITC है वो क्लेम कर सकते हैं ITC 01 को फाइल करके। मान के चलिए कि आप सप्लाई जो कर रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज की एग्जाम की कैटेगरी के अंदर है, गुड्स एग्जाम की कैटेगरी में, बाद में इसका रेट चेंज हो गया, gst रेट चेंज हो गया, टैक्सेबल बन गया वो। तो जब टैक्सेबल बन गया और आपने परचेज किया हुआ है, आपने gst पे किया हुआ है, तो उसका आप Input Tax Credit ITC 01 को फाइल करके ले सकते हैं।
ध्यान रखना, एग्जाम से टैक्सेबल बनेगा तभी आप ले सकते हैं। ये नहीं कि अगर अगर आपकी, आपका gst रेट फाइव परसेंट है और फाइव परसेंट से ट्वेल्व परसेंट हो गया तो उस केस में आप नहीं ले पाओगे, क्योंकि वहाँ पे टैक्सेबल था, रेट उसका बढ़ गया। एग्जाम से टैक्सेबल होगा तो उस केस में आप ITC zero one को फाइल करके उसका Input Tax Credit को ले सकते हो। Input Tax Credit कौन कौन से गुड्स का लिया जा सकता है? जो आपने स्टॉक में हेल्ड किया हुआ इनपुट उनका मिल जाएगा, यानी गुड्स के ऊपर जो ITC है, ठीक है। जो सेमी फिनिश गुड्स के ऊपर या फिनिश गुड्स के ऊपर ITC, ITC है, ठीक है, वो ले सकते हैं। कैपिटल गुड्स का ले सकते हैं। कब आप यहाँ पे Input Tax Credit को ले सकते हैं, कब इस फॉर्म को आप फाइल कर सकते हैं। सो दोस्तों, यहाँ पे रजिस्टर्ड पर्सन ITC zero one को फाइल कर सकता है विद इन थर्टी डेज के अंदर, जब वो लाइबल हो गया अवेल करने के लिए ITC, ठीक है, सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन के अंदर और कमिश्नर के द्वारा जो डेट एक्सटेंड की जा रही है उसके हिसाब से। यहाँ पे बात करें सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन के अंदर क्लोज ए और बी में केवल एक बार फाइल किया जा सकता है एप्लीकेशन, ठीक है। सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन के अंदर अगर आप कॉम्पोजिशन से ऑप्ट आउट कर रहे हैं तो फाइनेंशियल ईयर में एक बार फाइल करेंगे, एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर एक बार। और सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन के क्लोज डी के अंदर, ये क्लोज सी था, क्लोज डी के अंदर आप जब आपकी सप्लाई एग्जाम्प्ट से टैक्सेबल होगी तब यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। दोस्तों प्री कंडीशन क्या है Input Tax Credit को क्लेम करने का? देखो ITC zero one जो फॉर्म है आप फाइल करके जो ITC क्लेम करते हैं, registered person within thirty days के अंदर करेगा जब वो लाइबल हो गया Input Tax Credit को क्लेम करने के लिए सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे डिक्लेरेशन ITC zero one के अंदर देगा अगर उसका यहाँ पे दो लाख से ज़्यादा ITC होता है, ठीक है, और इस फॉर्म को फाइल करता है ITC zero one को, तो उसको यहाँ पे सर्टिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट के द्वारा या कॉस्ट अकाउंटेंट के द्वारा उसको फॉर्म को सर्टिफाइड कराना पड़ेगा, सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आप हमारी सीए सर्टिफिकेशन सर्विसेज लेना चाहते हैं तो Paid Services का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी जाके आप हमारी सर्टिफिकेशन सर्विसेज भी ले सकते हैं। सीए सर्टिफिकेशन सर्विसेज आपको मिल जाती है। क्या होगा जब आप ITC zero one को फाइल कर देंगे? दोस्तों जैसे ही ITC zero one को फाइल कर देंगे, अप्रूव हो जाएगा ITC zero one, तो उस केस में आपका जो ITC क्लेम जो आपने किया है वो आपके क्रेडिट लेजर के अंदर पोस्ट कर दिया जाएगा और उसके लिए आपको ए आर एन अभी जनरेट होगा, एक एस एम एस भी मिलेगा और ईमेल भी भेजा जाएगा। चलिए समझते हैं कि कैसे आपको फाइल करना होगा gst पोर्टल पे ITC zero one को। सिंपल है दोस्तों, gst पोर्टल पे आना है, लॉगिन कर लेना है, फिर यहाँ से आपको सर्विसेज में जाके रिटर्न में जाके यहाँ, यहाँ से ITC फॉर्म पे जाना है। ITC फॉर्म पे जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ITC फॉर्म दिख जाएगा आपको। ITC zero one पे जाएंगे, प्रिपेयर ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। प्रिपेयर ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा कि आप सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन के अंदर कौन से क्लोज में ITC zero one को फाइल कर रहे हैं। जैसे कि अगर आप सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन को फाइल कर रहे हैं, जहां आपको रजिस्ट्रेशन जो आपने अप्लाई किया है विद इन थर्टी डेज के अंदर और लाइबल हो गए आप इस फॉर्म को फाइल करने के लिए, तो वो आप सेक्शन ले सकते हैं। सेक्शन अठारह सबसेक्शन वन का सी लेंगे, मतलब कि आप कॉम्पोजिशन स्कीम से ऑप्ट आउट कर रहे हैं, रेगुलर में जा रहे हैं, तो वो वाला आप सेक्शन ले सकते हैं। उसके हिसाब से फिर मतलब आपको यहाँ पे सेक्शन लेना होगा।
और अगर आपकी सप्लाई एग्जाम से टैक्सेबल हो गई है तो आप सेक्शन अठारह सब सेक्शन वन का क्लोज डी ले सकते हैं। ठीक है, नीचे सिंपल सिंपल है, जैसे सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे जिस भी इनवॉइस का आप ITC ले रहे हैं उसका सप्लायर का GST नंबर, इनवॉइस नंबर, उस इनवॉइस की डेट, ठीक है, गुड्स का टाइप क्या है, ठीक है, वो गुड्स का आपको टाइप लिखना होगा, इनपुट है, कैपिटल गुड्स है या सेमी फिनिश गुड्स है, वो डिस्क्रिप्शन, ठीक है, उसके बाद क्वांटिटी कोड क्या है, ये सब चीज़, वैल्यू क्या है, उसका ITC कितना है, ठीक है, ऐड डिटेल पे क्लिक करके सेव कर देंगे। सभी इनवॉइसेस की डिटेल आपको यहाँ पे देनी होगी इस प्रकार से, देख सकते हैं ऐसे। अगर आप क्लोज सी ले रहे हैं तो क्लोज सी लेंगे, फिर वहाँ पे भी सेम वही चीज़ होगा, GST number, invoice number, invoice की डेट, जो गुड्स है उसकी डिटेल, क्वांटिटी क्या है, Input Tax Credit कितना है उसका, ये सब डिटेल्स भरना होगा। फिर यहाँ से आपको प्रीव्यू का बटन दिखता है, प्रीव्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको प्रीव्यू दिखेगा। इस प्रकार से प्रीव्यू आप देख सकते हैं। इस प्रकार से आपको ITC zero one का प्रीव्यू दिख जाएगा। फिर उसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक करके प्रोसीड कर देंगे तो यहाँ से आपका सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद स्टेटस सबमिट का आ जाएगा। फिर उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको अपडेट करनी होगी डिटेल चार्टर्ड अकाउंटेंट की, सीए की या कॉस्ट अकाउंटेंट की, ठीक है। मतलब सीए ने जो अपना सर्टिफिकेट इशू किया है या कॉस्ट अकाउंटेंट ने जो अपना सर्टिफिकेट इशू किया है, उस सर्टिफिकेट को यहाँ पे अपलोड करना होता है, उसकी डिटेल्स को देनी होती है। सबसे पहले यहाँ पे फॉर्म का नाम देना होगा, फिर सीए का नाम देना होगा, मेंबरशिप नंबर, डेट और जो सर्टिफिकेट दिया है उसको यहाँ पे अपलोड करना होगा। फिर सेव डिटेल्स पे जाके सेव सीए डिटेल्स पे जाना है। फिर उसके बाद यहाँ पे फॉर्म जो है आपका सेव हो जाएगा। उसके बाद आप इसको ईवीसी या डीएससी का यूज़ करके फाइल कर सकते हैं। प्रोसीड, जैसे कि अगर आप डीएससी का यूज़ करके फाइल कर रहे हैं तो प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो भी ओटीपी आएगा वो ओटीपी आप लिखेंगे, फिर वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई होने के बाद आपका फॉर्म फाइल हो जाएगा और स्टेटस में फाइल आपको दिखेगा। तो ऐसे आपको ITC zero one G S T portal पे फाइल करना है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।